जय हिंद, जय भारत। आप सभी बहनों को मेरे और soniya panday जी की तरफ से हैप्पी रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। मैं अपने मूल शहर बरेली में आई हुई हूँ और सोनिया मैम के घर पे हूँ इस समय। आप सबकी चहेती सोनिया मैम, उनके घर पे मैं हूँ और हम लोग बहुत बातें कर रहे थे और पुरानी अपने घर के, अपने बचपन के किस्से हम लोगों ने बहुत आज शेयर करे हैं। और यूँ ही बातों-बातों में बात चली तो सोनिया मैम ने कहा कि चलो वीडियो बनाते हैं और मैम जो है वो कुछ आप लोगों को मैसेज देना चाहती हैं आज के इस खूबसूरत दिन में। मैम।
हाय हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सबको हैप्पी रिपब्लिक डे। और सब कैसे हैं? और बहुत दिनों बाद हम एक वीडियो बना रहे हैं, मैं और संजना। आज संजना मैम मेरे घर आई थी और हम लोगों ने फंक्शन अटेंड किया था, तो सोचा अभी घर आके कि थोड़ा कुछ आप लोग को कुछ बताया जाए, आपके हाल चाल लिए जाए, <laughs> कुछ अपने बारे में बताया जाए, कुछ आप लोग के बारे में पूछा जाए। तो आज हम बात करते हैं थोड़ी एजुकेशन को लेके कि एजुकेशन हमारे लिए कितनी ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो मैं संजना मैम से पूछूँगी, तो दो वर्ड बोले एजुकेशन को लेके, उसके बाद मैं लास्ट मैं उसको कवर करती हूँ।
ठीक है मैम, धन्यवाद आपने मुझे मौका दिया। मैं चाहती हूँ ये बोलना कि आज जैसे मैं और सोनिया मैम मतलब कि मेल टू फीमेल जर्नी को कवर कर चुके हैं और हम लोग अ, एक सक्सेसफुल लाइफ को इस समय एंजॉय कर रहे हैं, हम लोग एक सक्सेसफुल लाइफ को देख रहे हैं इस समय।
थोड़ा सा घुमाना हल्का सा इधर।
तो हम ये बोलना चाहेंगे आप लोगों से कि अ, जो ज़िंदगी हमने अ, मतलब एक मेल से फीमेल के लिए करा है, ट्रांसफ़र हुए हैं, इससे बहुत सारी अड़चनें आई, बहुत सारी मेहनत आई, बहुत हम लोगों ने अ, परेशानियाँ झेली हैं। कभी परिवार सामने खड़ा था तो कभी समाज खड़ा था, कभी अपने ही लोग खड़े हुए थे, तो बहुत जटिल समस्याओं का सामना किया है। लेकिन अगर हम उधर से इधर आ पाए हैं, मतलब उस जीवन से इस जीवन में आ पाए हैं और आज इतने अ, खूबसूरत से और प्यारे से आपके सामने बैठे हुए हैं, तो इसका सिर्फ एक ही मतलब है कि हमारे ऊपर प्रभु की असीम कृपा थी और हमने अपनी एजुकेशन कंप्लीट करी थी। जी हाँ, अगर हम दोनों पढ़े लिखे नहीं होते तो शायद ये लड़ाई बहुत कठिन होती और शायद हम आज ऐसे जैसे सम्मानित से बैठे हुए आप लोग के सामने ऐसे शायद ही बैठ पाते, या हम कुछ और काम कर रहे होते, या शायद हमने भी परिस्थितियों के आगे घुटने टेक दिए होते। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि पढ़ाई जो है वो आपके लिए सबसे अच्छा एक सहारा है, एक वेपन है, एक मित्र है, एक रिश्तेदार है। आपके लिए सबसे अच्छी छड़ी जो है वो शिक्षा है। अगर आप शिक्षित होंगे तो आप अपने अधिकार की बात कर सकते हैं, कोई आपको गलत सिखाएगा तो आप उसको रोक सकते हैं, आप कह सकते हैं कि भाई ये चीज़ गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। शिक्षित व्यक्ति अपने अधिकारों की बात भी जानता है और जो भी उसके साथ में उसके अधिकारों का हनन होता है तो अपनी आवाज़ उठाना भी जानता है। तो हम दोनों आज एक फीमेल बन के बिल्कुल अपनी लाइफ को रिस्पेक्टफुली जी रहे हैं, जैसा कि आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक में देखते रहते होंगे, हम लोग सोशल वर्क कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो ये जो इज्जत मिली है इसके लिए पूरी तरीके से परमेश्वर और इस संसार में हमारी शिक्षा जो है वो हमारे काम आ रही है। तो मैं तो शिक्षा के बारे में यही बोलना चाहूँगी, सबसे अच्छा आपका कोई मित्र है तो वो शिक्षा है। शिक्षा के पीछे अपने टाइम को इन्वेस्ट कीजिए, आप हमेशा सक्सेसफुल होंगे और आपकी कोई भी जर्नी, किसी भी प्रकार का आप स्ट्रगल फेस कर रहे हो, उससे आप बाहर निकल के आ जाएँगे।
बिल्कुल, जैसे कि संजना मैम ने कहा कि शिक्षा एक हथियार के समान है और जैसे कि एक जैसे हम सबकी लाइफ में परेशानियाँ आती हैं, ठीक है ना? तो हम लोग की लाइफ में क्या ना एक जंग छिड़ती है।
हम्म।
तो शिक्षा एक आपका ऐसा हथियार है, जैसे एक एक सेना सैनिक जब निकलता है युद्ध लड़ने के लिए, तो शिक्षा उसका ना एक हथियार होती है, जिसे सारी सारी मुसीबतें, सारे उसके जो दुश्मन है वो सबको काट देता है। यानी आपकी लाइफ में जो जो प्रॉब्लम्स आएंगी आप वो शिक्षा रूपी हथियार से उन सबको काट दोगे और जंग को जीत जाओगे। तो आप एक ऐसे योद्धा बन के निकलिए, शिक्षा आपके हाथ में एक ऐसा एक वीपन से ऐसा हथियार है जो आपकी सारी समस्याओं का एक हल है। तो शिक्षा बहुत ज़रूरी है। जैसे कि हम संजना मैम और मैं हूँ, हम शिक्षित हैं तो आज हम कहीं पराजित नहीं हो सकते। कोई हमें पराजय कर सकता है, ताकत से कर सकता है, पर हमें हमारी नॉलेज से, हमारी स्वाभिमान से या हमारी हिम्मत से हमें हरा नहीं सकता। और क्योंकि हमारे पास शिक्षा है तो हम हर लेवल पे उसका सामना करने को रेडी हैं और हम कभी पराजित होने वाले नहीं हैं, ठीक है?
बिल्कुल। हम्म।
और ताकत में भी हम लोग कम नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, ताकत भी अच्छी खासी है, देख सकते हो।
बिल्कुल। जी। <laughs> अगर आप शिक्षित होते हैं तो अ, हो सकता है कि कभी बहुत बुरे दिन आ रहे हो, परिस्थितियाँ खराब चल रही हो, तो हम थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं क्योंकि भाई एक बहुत आंधी चलती है, तूफान चलता है, तो बड़े-बड़े जो पेड़ होते हैं ना वो भी थोड़े से झुक जाते हैं या लहर जाते हैं उनके साथ में। लेकिन हाँ, अगर आप शिक्षित होते हैं तो आप दलदल में से फिर बाहर निकल सकते हैं।
हाँ, बिल्कुल।
आपने कुछ गलत कर भी लिया परिस्थितिवश तो आपके पास में एक ये एक, एक धरातल होता है शिक्षा का जिसमें आप फिर से खड़े हो सकते हैं कि नहीं भाई मैं शिक्षित हूँ तो मैं कमाऊंगा, मैं इज्जत से अपनी बात को करूंगा।
हम्म।
और शिक्षा ना सिर्फ धन को प्राप्त करवाती है बल्कि आपको यश मिलता है, आपको प्रसिद्धि मिलती है, आपको इज्जत मिलती है।
बिल्कुल।
आप अपने घर पे, आज जैसे मैं सोनिया मैम के घर बैठी हुई हूँ, इनके रिश्तेदार सब लोग आज यहीं पे हैं और सब लोग बहुत हमको प्यार से देख रहे हैं।
हम्म।
सिस्टर्स हैं, मम्मा हैं और भाभी लोग हैं, सब लोग बहुत हमें प्यार से एडोर कर रहे हैं, हमें इतना इंकरेज कर रहे हैं।
हाँ।
हमें एक तरीके से आज के हमारे जो यूथ है बरेली के, नॉर्मल मेन स्ट्रीम सोसाइटी के बॉयज और गर्ल्स, वो हमें अपना आइकन मानते हैं। वो बोलते हैं दीदी इतने छोटे शहर से निकल के आप लोग कहाँ से कहाँ पहुंच गए हैं। तो ये just because of education complete हुआ है, सिर्फ एडुकेशन।
बिल्कुल।
अगर हम पढ़े लिखे नहीं होते तो शायद हम ऐसे नहीं कर पाते जैसे कि हमने अपनी जो ये अपने शहर में एटलीस्ट एक मिसाल बना ली है। और यंगस्टर्स के हम एक आ, बिल्कुल मतलब जो लड़कियां भी हैं, बच्चियां भी हैं, वो भी यही बोलती हैं कि आप लोग हमारे रोल मॉडल हैं।
हम्म, बिल्कुल।
हम ये सोचते हैं जब आप नहीं हारे तो हम कैसे हार सकते हैं अपनी लड़ाई को, हमें भी जीतना है और मैं फिर से बोलना चाहूँगी कि शिक्षा आपके व्यवहार को परिपक्व करती है। जब आप शिक्षित होते हैं तो आपका व्यवहार भी जो होता है वो परिपक्व होता है। आपका बोलचाल, आपका ड्रेसिंग सेंस, आपका चलना, आपका लोगों से बात करना, आपका शब्दों का चयन, आपके मतलब आचरण में छोटी-छोटी जो निखार है ना, वो शिक्षा रूपी गहने से आता है। तो शिक्षा को धारण कीजिए, शिक्षित बनिए, सभ्य बनिए, सुसंस्कृत बनिए। शिक्षित होंगे तो फाइनेंशियल सिक्योरिटी भी अपने आप ही मिल जाएगी आपको, और जब फाइनेंस होगा तो बहुत सारी इच्छाएँ भी आप पूरी कर लेंगे। सोनिया मैम, आई थिंक आप मेरी इस बात से सहमत हैं?
बिल्कुल, बिल्कुल 101% सहमत हूँ, क्योंकि मैं खुद देखती हूँ हम दोनों ने मतलब हमारी बहुत सारी ट्रांस फ्रेंड है, जो जिसमें हम लोग हाईली एजुकेटेड है और हमारा ही नाम है। क्यों? क्योंकि शिक्षा एजुकेशन हमने ली है और उस एजुकेशन के दम पे संजना मैम और मैंने अपना मुकाम बनाया है, हम आगे बढ़ते जा रहे हैं, मतलब अपग्रेड कर रहे हैं अपने आप को। और फ्रेंड को देखते हैं जो शिक्षित नहीं है, जिन्होंने अपनी लाइफ को ऐसे निकाला, घूमना फिरना और बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड इन सब में बनाने, तो वो लोग अपने को वहीं पाते हैं जहाँ वो थे आज से 10 साल पहले। और हम अगर पलट के देखते हैं अपने पिछले सालों से तो हम अपना अपग्रेड पाते हैं। अपग्रेड करना बहुत ज़रूरी है और वो आपको शिक्षा के माध्यम से ही मिलेगा, क्योंकि आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा, आप समाज का हर हर चुनौती का सामना बहुत हंसते हंसते कर जाओगे, इज्जत के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ और सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ।
जी। बिल्कुल, मैम ने बहुत अच्छी बात बोली। साथ ही साथ मैं एक बात और जोड़ना चाहूँगी कि जब आप शिक्षित हो जाते हैं, परिपक्व हो जाते हैं, आपके अंदर आचरण और आपका जीवन शैली सभ्य हो जाता है, तो साथ ही साथ में आप जो अपने शरीर का रिस्पेक्ट करना सीख जाते हैं। आपको ये समझ में आ जाता है कि जो बॉडी है ना, ये किसी के लिए टॉय के रूप में काम नहीं आनी चाहिए। मैं अगर एक औरत हूँ तो मेरे लिए मेरा अस्तित्व जो है सबसे बड़ा अचीवमेंट है मेरा। मैं इसको किसी पुरुष को खुश करने के लिए नहीं परोस सकती हूँ, या मैं अपना क्लीवेज इसलिए नहीं दिखाऊंगी कि दूसरा मर्द मेरे प्रति अट्रैक्ट हो। आज मेरे पास में शरीर है तो मैं नहीं चाहूंगी कि मैं इस शरीर की मर्यादा को खराब करूं और मैं इस शरीर का प्रयोग करूं इसलिए ताकि लोग ये कहें अरे क्या खूबसूरत शरीर है या लड़के तारीफ करें। नहीं जी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये शरीर जो है सबसे कीमती उपहार है और हमारा सबसे बड़ा अचीवमेंट जो हमें प्राप्त हुआ है। याद रखिएगा मेरी बहनों, आजकल मैं देखती हूँ यूट्यूब में और इंस्टाग्राम में बहुत सारे जो बच्चे हैं अभी दो महीने हुए हार्मोन्स लेते हुए, दस महीने हुए हार्मोन्स लेते हुए, थोड़ा थोड़ा क्लीवेज आ रहा है, शो ऑफ कर रहे हैं, दिखा रहे हैं अपने आप को, एकदम सोच रहे मॉडर्न बन रहे हैं, लेकिन ये मॉडर्न नहीं है।
नो।
अरे भाई, हम सनातनी सभ्यता वाले लोग हैं, हम जिस देश में रहते हैं उसके वैल्यूज को आप समझिए। आपको स्त्री का शरीर मिला है इसलिए नहीं कि आप इसको गिद्धों को दिखाइए, समाज को दिखाइए कि देखिए हम भी बन के तैयार हो गए। नहीं, आपने स्त्रीत्व को धारण किया है तो ये आप अपने माता, अपनी बहन, अपनी भाभी, उनके समान सलीकेदार बनिए। जो लड़का आपका क्लीवेज देख के आपकी तरफ आएगा ना, तो वो दूसरे का क्लीवेज देख के तुरंत दूसरे के पास भी चला जाएगा।
बिल्कुल।
तो अगर क्लीवेज दिखा के अपने you know अपने थाइस दिखा के, अपने बटक्स दिखा के, अपने और शरीर के नुमाइश करके आप सोचते हैं कि आप स्त्री हैं और आप स्त्रीत्व को दिखा रहे हैं, तो ऐसे स्त्रीत्व में कभी कोई मोहित नहीं होगा।
थोड़ा इधर कर
जो आपके स्त्रीत्व को देख के आपके पास आएगा, शायद वो बहुत जल्दी आपको छोड़ के किसी और के पास भी चला जाएगा।
या बिल्कुल।
वो आपसे अच्छा क्लीवेज देखेगा, वो आपके दूसरे के पास पहुंच जाएगा।
हम्म बिल्कुल। हम्म।
वो आपसे अच्छे बटक्स किसी के देखेगा, वो उसके पास पहुंच जाएगा।
हाँ।
आपको अपने अंदर की स्त्री को निखारना है, ऐसे निखारना है कि आप दिव्य स्वरूप निकले, आपके चेहरे पे वो तेज होना चाहिए, आपकी पर्सनालिटी में वो गरिमा होनी चाहिए और आपके स्त्रीत्व जितना शालीन होगा, जितना सभ्य होगा, मुझे लगता है लोग उसको पाने के लिए, उसको देखने के लिए, उससे बात करने के लिए तरस जाएंगे। जैसे कि सोनिया मैम भी हैं, मतलब फेसबुक, इंस्टाग्राम भरमार है मैसेजेस की। लोग पागल है कि भाई मैसेजेस कर करके परेशान कर देते हैं कि भाई एक का जवाब तो दे दो, लेकिन हम लोग जवाब नहीं देते हैं बिल्कुल यदा कदा हम लोग अ, अपने कम्युनिटी के लोगों से ज़्यादा बात करते हैं। तो मैं इसलिए बोलना चाह रही हूँ क्योंकि जब हम हम कुछ दिखा नहीं रहे हैं ना, तो लोग और पागल हो रहे हैं। तो मेरी बहनों, मेरी बच्चियों, मेरी छोटी छोटी सखियों, आप लोग प्लीज़ हार्मोन्स ले रहे हैं, सर्जरीज प्लान कर रहे हैं, तो इसलिए नहीं क्योंकि आपको दूसरों को खुश करना है, अपने आप को टॉय बनाना है। आप लोग स्त्रियां हैं, सभ्य हैं, सुसंस्कृत है और सनातनी सभ्यता के लोग हैं, भारतीय हैं आप लोग। तो भारतीय परिवेश में चलिए, अपने देश का परचम लहराइए शिक्षा के माध्यम से। मैं चाहूंगी सोनिया जी आप भी इस बारे में दो शब्द जरूर कहें।
बस मैं ये कहना चाहूँगी, संजना मैम ने जो बातें कही है मैं भी वही बातें ही बोलूँगी। सेम उसकी और मेरी सोच बिल्कुल एक जैसी है, जो वो बोल रही है वही मेरे विचारधारा ही है। तो आप इन बातों पे प्लीज़ अमल करो, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी वीडियोस बनाने का मतलब आप स्किप करके देखोगे तो छोटी सी वीडियो है हम लोग की, इतनी बातों में आपको बहुत कुछ समझ में आ गया होगा। अपने शरीर से ज़्यादा अपने ऊपर वर्क कीजिए, अपने एजुकेशन पे वर्क कीजिए, अपनी आंतरिक सुंदरता को ज़्यादा निखारिए, बाहरी सुंदरता खुद ब खुद निखर के बाहर आ जाएगी। ओके, तो।
धन्यवाद। <laughs>